हलो बच्चों, गंगवार EDR Institute में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ डॉक्टर हरियोम गंगवार। बच्चों जैसा कि आप जानते कि NEED 2022 का रिजल्ट डेकलेर हो चुका है। इस रिजल्ट के आने के बाद बहुँ सारे ऐसे बच्चे हैं हैं जो कट-off को क्रॉस कर रहे हैं, या वो वो सेलेक्ट हो रहे हैं अपने dream college में। लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कुछ ना कुछ वजहों से, कुछ ना कुछ नमबर से अपने ड्रीम से थोड़ा सा पीछे रहे गए जो डाक्टर बनने का एक सपना था उससे थोड़ा सा पीछे रहे गए कुछ का इसकोर ऐसा हो सकता है कि जो कट ओफ से थोड़ा जादा कम रहे गया है या थोड़ा सा उचूग गए पांस-दस नमबर या 20-25 नमबर या 50-100 नमबर से तो ऐसे बच्चों ने करीब दो महिने 17 जुलाई को नीट का एक्जाम हुआ था उसके बाद आज की अगर हम बात करें करीब दो महिने का टाइम हो रहा है तो बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनको लग रहा था कि इस बार कट आफ कम जाएगा सेलेक्शन हो जाएगा उनका स्कोर इतना आ रहा था कई सारे बच्चे मुझसे पहले मिलने आए रिजर्ट आने के पहले कि उनका स्कोर 605 नमबर है या 602 नमबर है अभी जो उनका स्कोर आ रहे है वो 592 नमबर है 595 नमबर इस बच्चें बिलकुल भी निराद ना हो बिलकुल भी परेसान न हो आपको इस बार आखरी सीट मिलती किसी कॉलरेज की बहुत अच्छा परेज आपको ना मिल पाता लेकिन हो सकता है कि उपर वाले ने आपके लिए एक बहुत अच्छा कॉलेज आपके जो आपने सोचा ना हो भी आपके लिए सोच रखा हो अभी भले हमें बुरा लगता है वो चीज कि हमारा सेलेक्शन नहीं हुआ कुछ नंबर से रूख गया लेकिन अगर आप अगले आठ नो महिने तक इमानदारी के साथ लग जाएंगे तो आपका स्कोर 700 भी आराम से आ सकता है तो कि हमने देखा है जिन बच्चों ने 440-450 का स्कोर पिछली बार किया था इस बार उनका स्कोर 6500 तक पहुँच गया है मतलब आप समझ लीजे कि 2200 नंबर का उनके बीच में गया पा रहा है मतलब इतना उन्होंने मेहनत किया तो अगर आपका स्कोर 500-5500 है 590-580 के आसपास तो आप इचली 700 नंबर का स्कोर कर सकते हैं इसके लिए स्पेशल संकल बैचेस की सुरुवाद भी कर दी गई है बहुत सारी रीपीटर बच्चे उसमें क्लास कर रहे हैं अगर आप भी ड्रॉप लेना चाहते हैं तो इस बैच को आप जॉइन कर सकते हैं और बिल्कुल इस बार का जो टार्गेट है वो 700 प्लस का हम टार्गेट कर रहे हैं और हम यह चाहते हैं कि इस बैच में जो 100 स्टुरेंट हम लें, 100 बच्चे जो इस बैच में हो, 100 के 100 सलेक्ट हूँ. 2019 में जो संकल बैच हमने बनाया था, कोविट के जस्त पहले, उसमें 27 में से 24 स्टुरेंट सलेक्ट हुए थे. तो इसमें भी हम चाहरें कि पुरा इतिहास बने, 100 के 100 बच्चे सलेक्ट हूँ. तो बैच इस बैच को आप जोइन करीए, अगर आपका स्कोर करीब 400, 400, 500, 500 जो भी है, इतनी मेहनत आप से कराई जाएगी कि आपका सलेक्शन हो जाएगा. बस आपके अंदर ये जुनून होना चाहिए कि मुझे डॉक्टर बनना है, बाकि हम लोग पीछे पूरी तरीके से आपके खड़े रहेंगे, पीछे पूरी तरीके से लगे रहेंगे आपके सलेक्शन के लिए. क्योंकि सीधी से बात है कि जब मेरे बच्चे का सलेक्शन होगा तभी मेरा भी नाम होगा. चाहे कोई टीचर के इतना अच्छा पड़ा है, लेकिन जब तक उसका बच्चा सेलेक्ट नहीं होता है, तब तक उस टीचर का नाम नहीं हो सकता है. तो आपके selection से ही teacher का ही नाम होता है, दूसरी बात एक और है कि सफलता से कुछ भी हासिल कर सकते हैं, हमारी age या फिर हमारा percentage, हमारा board ये कुछ मैटर नहीं करता है, बहुत सारे बच्चे आते हैं कि सर मैंने हिंदी medium से पढ़ाई की, UP board से पढ़ाई की है, मेरा इतना percentage ता पढ़ाई की, और मैंने selection लेके agency में, तो कर सकते हैं, आप भी ऐसा कर सकते हैं, आप ने देखा प्रदीप जी को बावन साल की उमर मुनों नहीं नीट में selection लिया, 607 नंबर लेके आए, तो आप भी ये काम कर सकते हैं, तो अगर आपने ठान लिया है कि डॉक्टर बनना है तो बहुत अब दो महिने वैसे ही वेस्ट हो चुका है, अभी आठ महिने का प्रॉपर टाइम हमारे पास है, आप यह मान के चली कि में जून में आपका नीट का एक्जाम होगा 2023 में, तो पूरे जीजान लगा के बेटा स्टार्ट करिए, कोई भी तकलीफ हो, कोई भी समस् यह बैच केवल और केवल ऑफलाइन ही यह बैटा ऑनलाइन में संकल बैच नहीं, ऑनलाइन बैच अगर आप जोईन करना चाहते है तो उसके लिए सफल बैच है, और सफल बैच की जो फीस हैं नीट बैच तो इतनी कम फीस में सबसे बहतरीन बैच आपको मिल रहा है, प्रॉइड की जाते हैं, रेड़िबल फॉर्मिट में अएप के ओपर, नीट अभ्यास अप पर जाके आप इस को पर्चेस कर सकते हैं सफल बैच को अगर आप चाहें, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, आप लखनों में आकर नहीं पढ़ सकते हैं, तो आप सफल बैच पर जल्दी हो सके, और भी कोई अगर समस्या है तो आप कमेन सेक्शन में जुरूर पूछेगा, उसका एंसर हम करेंगे, बेस्ट आफ लगगे!